Hello friends ये विडियो में जो आपको प्रोडक्ट में दिखाने वाला हूँ वो बीफिट कंपनी का अडल डैपर पांच बीफिट भी नोबल हाजीन का एक ब्रैंड है जैसे फैरंस नोबल हाजीन का एक ब्रैंड है फ्रेंच डाइपर्स, फ्रेंच अडल पैंच, फ्रेंच ब्रीमियम, वैसे ही बीफिट भी उनका प्रोड़क्त है यह जो आपके सामने जो पैकेत है, वो मीडियम साइज का पैकेत है पैकेत अप्टेंट पीसिस, पैंच टाई इनका जो वैस साइज है, 25 इंचिस तो 48 इंचिस के बीच में सेंटिमेटर्स में भी मेंसन किया है उन लोग ने पैंच टाई इसका जो MRP है, 500 पीस, for the packet of 10 पीसिस इसके बाद आपके सामने पैकेज जो है, वो लाच साइज का है बीफिट, डाइपर, पैंच टाईल, पॉर्डल्स इसका जो वैस साइज है, 30 इंचिस तो 56 इंचिस के बीच में पैंच टाईल है अच्छा क्वालिटी का ये डाइपर, पैंच है ये शोकिंग पाउर भी अच्छा है इनका, आई अब्सर्बंची और फिनिस प्रोड़क्ट यूजेज, डिस्पोसिंग, इंस्ट्रक्शन्स, हरे चीजी लोग ने मेंचन किया इसमें वोट इसे राइट पे, किसे पहनने का रहता है इसको, वो भी मेंचन किया गया है इसमें इसकी इमार्टी है, 550 रुपीज, लाज साइज यह आपके सामने है एक्सेल साइज का पैकेट, बीफिट, अडेल्ट, डाइपर, पैंस, पैंस्टाइल डाइपर, पैंटी टाइप, इसमें भी आप देखेगे तो इसका लाज और एक्सेल का सीम, वेस्ट साइज मेंचन किया है उन लोग ने, 30 तो 56 इंचे यह लाज का भी सेम था, 30 तो 56 इंचे लेकिन एक्सेल साइज आब अगर माक्स करें आप इनका लेंट वाइस, 88 cm, और इनका 940 mm, 940 mm मेंच, एप्रॉक्स, 94 cm और 88 cm जो है, एप्रॉक्स, 880 mm इसमें उन लोग ने, 10 cm में मेंचन किया है, और इसमें इन लोग ने, एमेम में में मेंचन किया है, साइज में तो कोई फरक है इसमें लाज और एक्सिल एक साइज बरा है लाज एक साइज चोटा है लाज के बाद एक्सिल आता है पहले मीडियम आता है उसके बाद लाज आता है और उसके बाद एक्सिल आता है आप कभी भी कन्फ्यूज ना होना कि लाउज और एक्सिल में इंचेस जो सेम लिखा है लेकिन साइज में कुछ फरक होएगा या नहीं 100% साइज में फरक है साइज में बहुत फरक है और इसकी जो मार्पी है 600 डुपीज होप यह इंफोमेशन आपको काम आए थैंक यू फर वाचिंग वीडियो और चैनल को सिस्क्राइब करना ना भूलिए कि बहुत सारे वीडियोस आपको रिलेटेड में मिलते ही रहेगी यह चैनल पे थैंक यू